हर्याना के रिवाडी में घरों में जाडू पोच्छा करने वाली लड़की के साथ गैंग रेप करने के मामले में आपको बता दे कि तीनों आरोपितों को पुलिस ने आदालत में पेश करके एक दिन का रिमान भी हांसिल कर लिया है पकड़े गए आरोपितों के शिनाक्त जिला महिंदरगड के कनीना निवासी सचिन राहुल वसंदीब के रूप में हुई है इस बारे में जाच अधिकारी एसाई प्रमीला ने बताया कि कनीना निवासी हैपी लड़की को जाड़ू पोच्छा का काम करने के लिए अपने साथ अपने घर लेकर गया था जहां उसने करीब डेर साल तक अपने पास रखा इसके बाद उसने उसे एक परिचित के पासरे बाड़ी भेज दिया चार पाच महीनों से लड़की उस घर में काम कर रही थी 21 फरवरी की रात को हैपी उसे परिचित के यहां से अपने साथ गाड़ी में बिठा कर दिल्ली ले गया रासे में चार और यूवक गाड़ी में बैठ गए उन्होंने शराब पी हुई थी वे लड़की को लेकर दिल्ली में किसी मकान पर लेकर गए और उसके साथ गैंग रेप किया जब लड़की ने उनका विरोध किया तो उन्होंने उसकी जम कर लाद घुसों से पिटाई कर दी अगले दिन उन्होंने उसे दिल्ली में एक बस में बिठा दिया ततपचात लड़की ने महिला थाना पुलिस में शिकायत दी उसका मेडिकल कराने के बाद पुलिस ने केस दर्ज कर जान शुरू कर दी थी इस मामले में तीनों आरोपितों को पुलिस ने गिरफतार किया है जबकि गैंगरेप में शामिल दो आरोपियों को पुलिस पहले ही गिरफतार कर चुकी है उस मालके ने खायद है भी ठीका बेज दूँगी ले जाओ इसको वहां वो 27 तारीक को लेने के लिए यहां आगे और उसको वहां काम करने के लिए जाड़ो पचले लेके गए रास्त फिर वहां से लेके गए वो दिल्ली दिल्ली ले जाके इसके साथ गेंगरेप हो गया जो पांच लड़के थे दो पहले रस्त हो चुके तीन अग होगे जो आज पेस के जणे हैं पांच के रहने वादे हैं आगे पांच के पांच के पांच के यहां के कनीणा की ब्रेकिंग न्यूज रास्त बसेरा आप के लिए लेकर आए हैं खास मौका वो भी हर्याना सरकार की अफॉर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ जिसके तहत आपको मिलेगी 6 लाक रुपे तक की सुविधाओं के रूप में सबसीडी जैसे की फ्री पार्किंग, EDC, IDC फ्र और मेंटेनेंस फ्री और कोई hidden charges भी नहीं तो आज ही बिना देर किये अपने सपनों का घर बुग करें